पाठ चार, वाक्य विचार, SYNTAX. निम्नलिखित वाक्यों को ध्यान से पढ़ो। राम पत्र लिख रहा है। राधा गीत गा रही है। मोर नाच रहा है। ध्यान दीजिए। एक, ऊपर के सभी वाक्य एक से अधिक शब्दों से मिलकर बने हैं। दो, प्रत्येक वाक्य के अंत में क्रिया है। तीन, सभी वाक्य अपने पूरे अर्थ देते हैं। चार, प्रत्येक वाक्य में शब्दों का सही प्रयोग किया गया है। किसी भाव या विचार को पूरी तरह प्रकट करने वाले सार्थक शब्दों के समूह वाक्य कहलाते हैं। जैसे, राम पत्र लिख रहा है। वाक्य के अंग। पार्ट्स ऑफ़ सेंटेंस वाक्य के दो अंग होते हैं। वाक्य, उद्देश्य, विधेय। एक, उद्देश्य, सब्जेक्ट। वाक्य में जिसके विषय में कुछ कहा जाता है, उसे उद्देश्य कहते हैं। जैसे, रजत आम खाता है, सुधा पुस्तक पढ़ती है। दो, विधेय, प्रेडिकेट। वाक्य में उद्देश्य के विषय में जो कुछ भी कहा जाता है, उसे विधेय कहते हैं। जैसे, किशन स्कूल जाता है, मीरा नाचती है। ध्यान दीजिए, पूर्व पृष्ठ पर लिखे वाक्यों में रजत तथा सुधा उद्देश्य हैं। किसी भी वाक्य का कर्ता ही उस वाक्य का उद्देश्य होता है। पूर्व पृष्ठ के वाक्यों में स्कूल जाता है तथा नाचती है विधेय है। कर्ता को छोड़कर पूरा वाक्य विधेय होता है। अशुद्ध शब्दों के शुद्ध रूप। बच्चे शब्दों का जिस तरह उच्चारण करते हैं, उसे उसी तरह लिख भी देते हैं। यदि उच्चारण गलत हुआ तो निश्चित रूप से शब्द गलत ही लिख जाता है। जैसे दयालु, यह शब्द अशुद्ध है।
इसका सही रूप होगा दयालु। इसलिए हमें शब्दों का सही उच्चारण करने का प्रयत्न करना चाहिए, जिससे कि हम किसी भी शब्द को सही सही लिख सकें। प्रायः जिन शब्दों की वर्तनी बच्चे गलत लिखते हैं, उनमें से कुछ की शुद्ध वर्तनी नीचे दी जा रही है। इन्हें ध्यान से देखो, पढ़ो और सीखो। अशुद्ध शब्द ईश्वर, शुद्ध शब्द ईश्वर। भूमि भूमि। दयालु दयालु। दवाइयाँ दवाइयाँ। आवाज आवाज। बीमार बीमार। कृपया कृपया। नदान नादान। ज्ञान ज्ञान। साप शाप। कच्छा कक्षा। परीक्षा परीक्षा। प्रतीक्षा प्रतीक्षा। क्योंकि क्योंकि। शायद शायद। आधीन अधीन। बादाम बादाम। भाग्यमान भाग्यवान। मर्यादा मर्यादा। स्वास्थ्य स्वास्थ्य।